नमस्कारम सद्गुरु। मैं एक 20 साल का यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हूँ।
माफ़ कीजिए।
मैं एक 20 साल का यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हूँ और सच्चाई, गहरी भागीदारी और तृप्ति का जीवन जीना चाहता हूँ।
हम्म ओके।
मुझे और मेरी उम्र के दूसरे लोगों को अपने भीतरी मार्ग को बाहरी दुनिया के साथ कैसे बैलेंस करना चाहिए? हम कॉलेज जाएँ, प्रोफेशनल करियर अपनाएँ या आश्रम में ज़्यादा समय बिताएँ?
See, all of us have to live in this universe.
देखिए, हम सबको इस यूनिवर्स में ही रहना है। इस बारे में अभी कोई विकल्प नहीं है, लेकिन यूनिवर्सिटी एक विकल्प है। इसीलिए आप ये सवाल पूछ रहे हैं। कितना समय है?
Education is of value to do certain things,
शिक्षा का महत्व है कुछ खास तरह के काम करने के लिए, लेकिन हमें क्या करना चाहिए? एक इंसान के रूप में, लोगों की एक पीढ़ी के रूप में, हमें अपने जीवन में क्या करना चाहिए? मैं तो ये कहूँगा कि एक नवयुवक के रूप में मैं चाहता हूँ कि आप अपनी आँखें खोलकर इस दुनिया को देखें। कृपया ये देखिए कि अभी दुनिया में सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है। आप यूँ ही कोई चीज़ मत कीजिए जो आपको अच्छी लगती है। आपको वो करना चाहिए जो सबसे ज़रूरी है है ना?
isn't it so?
अगर आप हालातों में बह जाते हैं, लोग ऐसे हो जाते हैं, ये काम का है, लेकिन ये बुनियादी चीज़ नहीं है। आज आपने ट्रेन जलती देखी तो आप फायर फाइटर बनना चाहते हैं। कल आपने कुछ और देखा तो आप वो बनना चाहते हैं। भावनात्मक प्रतिक्रिया में आप कुछ बनना चुन लेते हैं, एक स्तर पे यह काम का हो सकता है। लेकिन अब, जबकि ज़्यादातर जवान लोग सोच नहीं सकते, आप सोच रहे हैं कि मुझे अपने जीवन के साथ क्या करना चाहिए। जब ऐसा विचार आया है तो मैं कहूँगा कि इस पर थोड़ा और समय बिताइए। किसी इंसान या किसी चीज़ से प्रभावित मत होइए, बस इस बात पर गौर कीजिए, वो क्या है जिसकी मानवता को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है? वो क्या है जिसकी आज दुनिया को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है? मैं चाहता हूँ कि आप इसे पहचानिए। इस धरती पर सिर्फ़ एक ही चीज़ को ठीक करने की ज़रूरत है, वो है इंसान। बाकी सब बढ़िया है है ना?
तो मैं कहूँगा कि बस आप ही नहीं, सभी युवा लोग, आप जो कर रहे हैं उससे आपको थोड़े वक्त का ब्रेक लेना चाहिए। चूँकि आप स्कूल गए थे इसीलिए आप कॉलेज गए, चूँकि आप कॉलेज गए थे फिर अगली चीज, फिर अगली चीज और आखिरकार पीएचडी। क्या किया जाए? यह खतरनाक है, क्योंकि एजुकेशन साइंटिस्ट्स कह रहे हैं कि अगर आप 20 साल के फॉर्मल एजुकेशन के बाद पीएचडी वगैरह हासिल कर लेते हैं, आपकी 70% बुद्धि स्थायी तौर पर नष्ट हो जाती है।
Yes, you become a very knowledgeable idiot.
आप एक काफी जानकार मूर्ख बन जाएँगे। और आज जानकारी का कोई इस्तेमाल नहीं रह गया है, क्योंकि जो कुछ भी पीएचडी डिग्री वाला जानता है उसे एक हाई स्कूल का बच्चा भी इंटरनेट खोलकर बता सकता है। आपने जो जानकारी जमा की है उससे आप स्मार्ट भी नहीं दिख सकते, है ना? क्योंकि कोई भी इन चीजों के बारे में बात कर सकता है, क्योंकि ये हर जगह उपलब्ध है। तो आप यूनिवर्सिटी के लिए तैयार हो रहे हैं या यूनिवर्स के लिए? आपको वहीं रहना है जब तक कि आप शिक्षक न बनना चाहते हो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये चीजें गलत हैं, लेकिन समझदार इंसानों को अपने जीवन को उस दिशा में लगाना चाहिए जिसकी सबसे ज्यादा जरूरत है, न कि किसी ऐसी चीज में जो मैं करना चाहता हूं या आप करना चाहते हैं। आप जो चाहें कर सकते हैं, खुश होकर या दुखी होकर, है ना? और सिर्फ इसलिए क्योंकि आज आप ऐसा सोचते हैं कि ऐसा करने से मुझे खुशी मिलेगी। अगर आप वो काम करते हैं तो ये मत सोचिए कि आप थोड़े समय बाद भी खुश बने रहेंगे। हर किसी के लिए जब उन्हें अपनी पहली नौकरी मिली,
What a beautiful day it was.
वो कितना खूबसूरत दिन था। आप उस छोटे से ऑफिस में गए, वहां बैठे और
Wow.
कैसा लगा था। पर कुछ साल बाद उसी मेज पर बैठकर यह आपकी जान ले रही है। वही नौकरी, वही शादी, वही हालात, वो आपकी जान ले रहे हैं। एक दिन ये स्वर्ग जैसा लगा था, कुछ समय बाद यह नर्क जैसा लगता है, है ना? ऐसा नहीं कि इन नौकरियों में कुछ गलत है, बस आप इसे गलत वजह से कर रहे हैं। आप इसे बस गलत कारणों से कर रहे हैं, बस यही बात है। अब जबकि आप सोच रहे हैं, मैं कहूंगा कि कुछ हफ्तों का ब्रेक ले लीजिए। हम आपको जगह देने को तैयार हैं, बस यहां रहिए, बिना किसी के प्रभाव में आए, बस इसे देखिए। ऐसी कई चीजें हैं जो आप इस समय की मजबूरियों की वजह से अभी करना चाहेंगे, अभी आप कड़की में हैं, आप सोचते हैं कि पहली चीज़ नौकरी खोजना है, या किसी दूसरी मजबूरी की वजह से आप सोचते हैं कि पहली चीज़ ये करना है। आपकी मजबूरियों के अलावा मान लीजिए कि इनमें से कोई भी मजबूरी नहीं होती तो आप जीवन में क्या करना चाहते? आपको वही करना चाहिए। आपको अपना जीवन और उसकी दिशा इस वक्त की मजबूरियों के आधार पर तय नहीं करनी चाहिए। आप अपने जीवन में तय कीजिए कि अगर आप सौ साल तक ये काम करते हैं और फिर पीछे मुड़कर देखते हैं तो क्या तब भी ये सार्थक लगेगा?
You do that.
आप वही कीजिए। कई दूसरे लोग हैं जो आपकी तरह होना चाहेंगे। काश मैं भी बीस साल का होता और काश उस समय मैं ये सोच पाता कि क्या करना चाहिए। यहाँ ऐसे बहुत से लोग हैं। अब जबकि आप 20 साल के हैं और खुशकिस्मती से आप सोच रहे हैं और खुशकिस्मती से आप यहाँ पर हैं, यही समय है ठीक से सोचने का, इससे पहले कि आप कुछ करें।